Investor, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, आज है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर और आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे बैंक की जिसको retail investor next HDFC bank समझ रहे हैं। तो इस बैंक पर हम कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, अपनी पूरी डिटेल से वीडियो बनाएंगे, एक एक पॉइंट बताना चाहेंगे, बारीकी से समझाना चाहूँगा आपको और कोशिश करूँगा कि आप लोगों को बात समझ में आए। तो वीडियो को अंत तक देखें, स्किप बिल्कुल नहीं करना है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे जिनको आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है। तो अगर आप वीडियो में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, मतलब अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो उसे सब्सक्राइब बिल्कुल तुरंत कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, ये IDFC first bank की बात हो रही है। आज इन्होंने अपनी annual report पेश करी है। तो मैं annual report में दिखाना चाहूँगा कंपनी क्या चीज़ फोकस कर रही है। तो पहला पॉइंट आप देखिएगा, ग्रॉस फंडेड एसेट्स, यानी कि इसमें जो बढ़ोतरी देखने को मिल रही है आपको ईयर ऑन ईयर नाइन परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर हम रिटेल एसेट्स की बात करें तो इसमें हमको सिक्सटी फोर परसेंट की एक जंप देखने को मिल रही है। एक ये सिक्सटी फोर परसेंट से बढ़ बढ़ करके चल रहा है retail assets loan. Customer deposit की अगर हम बात करें तो ईयर ऑन ईयर ये थर्टी सिक्स परसेंट से ग्रोथ कर रहा है। कासा रेशियो इनका बहुत अच्छा चल रहा है, fifty point eight six percent. अगर आप इसकी, इसका कंपेयर HDFC bank से कर रहे हैं तो करना गलत नहीं होगा, लेकिन मैं बताना चाहूँगा HDFC bank private sector का एक बहुत बड़ा बैंक है। उसका कैपिटल जो कासा रेशियो है वो भी इसके आसपास का ही है, लेकिन वो एक बड़ा बैंक है, उसके पास कस्टमर ज़्यादा है, डिपॉजिट ज़्यादा है, तो उससे कंफ्यूज आप मत होइएगा। लेकिन एक अच्छी स्टेज पे बैंक चल रहा है। कैपिटल एडुकेसी की बात करें अगर हम, तो इनके पास fifteen point five six percent जो है कैपिटल एडुकेसी से इनके पास पैसा आता है, जो HDFC bank का भी इसके आसपास का ही रहा होगा। सी ई एट की अगर हम बात करें तो ये ग्रोथ कर रहा है fourteen point eight six percent से। तो सी ई एट अगर आप नहीं समझते होंगे तो मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, ये कॉमन इक्विटी टीयर वन होता है, जिसका कैपिटल मेजरमेंट करने का एक तरीका होता है जो दो हज़ार चौदह में इंट्रोड्यूस किया गया था। चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं इनके। अभी हम आ जाते हैं पेज नंबर फाइव पर, जिसमें दिखाया गया है इनकी नेटवर्थ क्या है, सी ई टी रेशियो का क्या है। तो अगर आप इनकी ये देख रहे हैं आप, दो हज़ार अठारह का डेटा ये इनका प्री मर्जर है। इसके पहले ये क्या IDFC first bank के नाम से नहीं था, इनका मर्जर हुआ था IDFC और I D F और क्या आपका कैपिटल फर्स्ट का मर्जर होकर के IDFC first bank बनाया गया था। तो इनकी जो नेटवर्थ 2018 में थी 18,736 करोड़ की, ठीक है, जो 2019 मार्च अट्ठारह हज़ार एक सौ उनसठ करोड़, फिर आपकी यहाँ पर मार्च 2020 में 15,433 करोड़, फिर मार्च 2021 में 17,808 करोड़, फिर जून 21 में 20,170 करोड़ की देखने को मिली है नेटवर्थ। आपका इनका हम अगर बात करें सी ई टी रेशियो की तो वो 16.14, 15.27, 13.13.27, 14.86, यानी कि जो बैंक का मानना है कि जो 2024 से 25 तक जो इनका एक ये रेशियो रहेगा सी ई टी का, वो 12.5% के आसपास रहेगा, तो वो ऑन ट्रैक चल रहा है अभी, यानी बैंक जैसा चाह रही है वैसा ये चल रहा है। बात अगर हम करें कैपिटल एडुकेसी रेशियो की तो 2018 में वो 16.51% था, फिर 19 में 15.47% हुआ, मार्च में 13.38, मार्च 21 में 13.77, फिर जून 21 जो सितंबर का क्वार्टर जो भी पिछला क्वार्टर गया था उसमें 15.56% का रहा है, जो कि बैंक ने एक्सपेक्ट किया था कि 13% से हम इसको लेकर कर चलेंगे, तो ये भी ऑन ट्रैक चल रहा है। कासा डिपॉजिट की बात अगर हम करें तो 5,274 करोड़ का था 2018 में, मार्च 19 में 7893, बीस हज़ार छः सौ इकसठ करोड़, पैंतालीस हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़, छियालीस हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ इनका चल रहा है। एवरेज कासा रेशियो अगर चलें तो उसमें eight point three nine percent growth, nine point four percent की, 27 की, 50.23, 50.26% की, और इनका जो टारगेट था जो 2024 तक से 25 तक ये अचीव करना चाहते थे वो 30 से 50% का था, जो उससे इन्होंने अचीव्ड कर लिया है, क्योंकि जो करंट इनका निकल करके आ रहा है एवरेज कासा रेशियो 50.26% का है। तो जो एक बहुत ही बिग पॉजिटिव न्यूज़ है किसी भी बैंक के लिए। कासा रेशियो अगर आपको नहीं पता तो बता दूं मैं आप लोगों को, कासा रेशियो मतलब करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट होता है। जो भी पैसा ये रिटेल लोन को किसी भी, देखिए बिजनेस जो होता है बैंक का मेन वो होता है कि लोगों को पैसा उधार देना, ठीक है। तो पैसा उधार जब देते हैं तो ये पैसा बैंक से किसी ना किसी बैंक से लेते हैं ये। तो अभी इनके पास क्योंकि कैपिटल एडुकेशन रेशियो इनका 50% से ऊपर का है, तो इनको पैसा मार्केट से उठाने के लिए ज़्यादा पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सो उदाहरण के तौर पर बताना चाहूँगा, अगर इनको 100 रुपये देना है किसी को भी तो ये 50 रुपये ही सिर्फ मार्केट से उठाएंगे। 50 रुपये तो इनके पास है ही है कस्टमर का, लेकिन कस्टमर फिफ्टी रुपीज़ पूरा नहीं देंगे तो मान लीजिए इनको ज़रूरत पड़ती है पीछे से पैसा उठाने की 50 रुपये की, तो मार्केट से अगर इन्होंने 100 रुपये का लोन देना है तो 75 रुपये उठाएंगे सिर्फ ये, और 25% इससे ले लेंगे। इससे होगा क्या, इससे होगा क्या कि इनको इस पर इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। हाँ, इंटरेस्ट बताना चाहूँगा, अगर आपका करंट अकाउंट उसमें बैंक किसी को किसी प्रकार का इंटरेस्ट नहीं देती है, सेविंग्स में इनका जो इंटरेस्ट था पहले जब ये ग्रोथ कर रही थी बैंक, तो सात परसेंट के आसपास का जो है ये अपना लोन इंटरेस्ट देते थे सेविंग अकाउंट में, और अभी ये घटा करके पाँच परसेंट पर आ गया है। तो अगर हम बात करें इनके एवरेज कासा रेशियो की, वो बता दिया अचीव्ड हो चुका है। Gold deposit as a percent of total deposits and borrowing, उसमें भी फिफ्टी परसेंट का ग्रोथ है, ऑन ट्रैक चल रहा है वो। फिर ब्रांचेस इनकी देखिए आप, टू हंड्रेड सिक्स थी, जस्ट अ मिनट, दो हज़ार अठारह में दो सौ छः ब्रांचें थी, फिर दो सौ बयालीस हुई, चार सौ चौंसठ हुई, फाइव नाइन्टी सिक्स हुई। अभी करंट जून दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर तक छः सौ एक ब्रांच हैं, जो बहुत ही बिग पॉजिटिव न्यूज़ है, यानी अपने बिजनेस को ये एक्सपेंड कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। और इनका जो टारगेट है दो हज़ार चौबीस से पच्चीस तक वो आठ सौ से नौ सौ ब्रांच खोलने का है इंडिया के अंदर, तो ये भी ऑन ट्रैक चल रहा है, ये वेरी बिग पॉजिटिव न्यूज़ है। कस्टमर डिपॉजिट फाइव करोड़ का जो कस्टमर डिपॉजिट इनका है वो पहले थर्टी वन परसेंट था, फिर thirty seven, fifty nine, eighty two, eighty two, इनका टारगेट क्या था एटी परसेंट, अभी कितना आ रहा है एटी टू, इसको भी इन्होंने अचीव कर लिया है। Very big positive news for the IDFC first bank and share holders, इनके शेयर होल्डर्स उनके लिए बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आप देख सकते हैं, थोड़ा सा ये वीडियो लंबा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन मैं आपको चाहता हूँ कि एक एक बारीक समझा दूँ। अगर इस वीडियो को आपने देख लिया ना तो किसी और वीडियो को देखने की आवश्यकता आपको बिल्कुल नहीं पड़ने वाली है, ये मैं प्रॉमिस देता हूँ आपको। ऐसा वादा मेरा रहने वाला है आप लोगों से कि सिर्फ यही वीडियो देखना है आपको, किसी और जगह पर सर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इनका जो डिपॉजिट था बाईस हज़ार तीन सौ बारह करोड़ का था, अट्ठाईस हज़ार सात सौ चौवन करोड़ का, फिर यहाँ थोड़ा घटा है, ये पाँच हज़ार नौ सौ चौदह, चौंसठ, छः हज़ार चार सौ उन्नीस, टेन परसेंट ऑफ लाइबिलिटीज़ इनका टारगेट था, ऑन ट्रैक चल रहा है, ठीक है। क्वार्टरली एवरेज एलसीआर ये भी इनका अचीव्ड हो चुका है, एक सौ दस का था जो एक सौ छियासठ चल रहा है करेंटली, अचीव्ड हो चुका है, उससे भी ऊपर चला गया है। अभी हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट पेज के ऊपर। देखिए ये चीज़ें हैं और भी चीज़ें हैं इसमें। रिटेल फंड एसेट्स की बात करें तो दो हज़ार अट्ठारह में जो था मर्जर से पहले छत्तीस हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ का था, जो अभी आ गया है बहत्तर हज़ार सात सौ छियासठ करोड़ का। तीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है हमें। इनका जो लक्ष्य है बैंक का एक लाख करोड़ का करना है, जो ऑन ट्रैक चल रहा है। होलसेल फंड एसेट्स की बात करें तो करेंटली चल रहा है बत्तीस हज़ार एक सौ अड़तालीस करोड़।
चालीस हज़ार करोड़ करने का लक्ष्य है, ये भी ऑन ट्रैक चल रहा है। N I I net interest income पाँच साल में करने का है इनका, वो ऑन ट्रैक चल रहा है, अभी करंटली चल रहा है दस हज़ार तीन सौ छियालीस करोड़ का। तो ये बहुत लंबा वीडियो बन रहा है तो शॉर्ट करना चाहूँगा। नेट एनपीए की बात अगर आप कर लें, net NPA zero point nine five, one point two seven, zero point nine four, one point eight six, two point three two. इनका लक्ष्य कितना है? वन एक से एक वन पॉइंट टू परसेंट करने का है इनका लक्ष्य। Net interest margin three point one zero का था, टू पॉइंट सिक्स वन, फिर three point nine one, four point nine one, five point five one. इनका लक्ष्य क्या था? फाइव पॉइंट फाइव फाइव का। तो इसे भी इन्होंने ऑलरेडी अचीव कर लिया है। नेट इंटरेस्ट इनकम की बात अगर आपको नहीं पता तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है इसके ऊपर। HDFC bank का जब मैंने क्वार्टर रिजल्ट बताया था तो उसको आप जा कर के देख सकते हैं। यहाँ हम आ चुके हैं, देखिए प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो दिखाया गया है इसमें पीसीआर जो जून जून 2021 तक का था 53.84 का था और इनके ग्रॉस एनपीए जो है 57.6 परसेंट का है ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए का जो आ रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर का 41 है, टोटल इनका निकल करके आ रहा है 50.86 परसेंट का, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा चल रहा है इनका। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट पेज पे आते हैं। देखिए बहुत बड़ा है ये, हर एक चीज़ बता नहीं सकता हूँ इसमें मैं आपको। तो ये देखिए नेट इंटरेस्ट मार्जिन दिखाया है जो IDFC first bank 2019 में Q2 तक का डेटा दिया है 1.84 परसेंट से देखिए स्टार्ट करके लगातार देखिए बड़ा देखने को मिल रही है, जो अभी इन्होंने कर दिया है 5.51 परसेंट। नेट इंटरेस्ट मार्जिन में अगर आप HDFC bank की बात करें तो उसको सबसे अच्छा माना जाता है, जिनका नेट इंटरेस्ट मार्जिन अभी चल रहा है करीब चार से साढ़े चार परसेंट के बीच। इनका क्या निकल कर कर आ रहा है 5.51 परसेंट, जो एक बहुत ही बिग पॉजिटिव न्यूज़ है, बिग पॉजिटिव है इनके लिए, ठीक है, बिग पॉजिटिव है। तो बिल्कुल रडार पर रखिएगा इस बैंक को। देखिए तीस तारीख को इनके रिजल्ट्स आ रहे हैं, तो उसके पहले ही चीज़ें आपको क्लियर कर दे रहा हूँ सारी। अभी इनका देखिए जो इनका मर्जर हुआ था इसकी डिटेल है पूरी, इसकी डिटेल है पूरी, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, बहुत लंबा वीडियो नहीं होगा तो उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको डिटेल से आप आराम से पढ़ लीजिएगा। देखिए इस पॉइंट में उन्होंने दिखाया है कि कस्टमर फर्स्ट है, IDFC first bank is insanely focus on customer experience and customer service. इनका जो मेन मोटिव है कि कस्टमर को प्रायोरिटी देना है, जो एक बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप कस्टमर का ध्यान रखते हैं ना तो कस्टमर आपको कभी नहीं छोड़ता है। तो इसकी डिटेल भी पूरी देख लीजिएगा, एक बहुत अच्छा पॉइंट इन्होंने दिखाया हुआ है यहाँ पर, इसको जरूर फोकस करिएगा इस पॉइंट को। अभी देखिए इन्होंने यहाँ पर जो है अपना डेटा में दिखा रखा है सेविंग अकाउंट इंटरेस्ट रेट्स क्या चल रहा है। देखिए अभी करंटली दे रहे हैं फाइव परसेंट का, इसमें इनके डिपॉजिट्स अकाउंट किस क्या क्या डिमांड हैं। देखिए सेविंग अकाउंट्स है, करेंट अकाउंट है, कॉर्पोरेट सैलरी अकाउंट है, फिक्स्ड डिपॉजिट और रिकरिंग डिपॉजिट, इसके थ्रू इनका आता है। फिर इन्वेस्टमेंट सोल्यूशन है, पर्सनल इंश्योरेंस सोल्यूशन है, बिजनेस इंश्योरेंस सोल्यूशन है, ऐसी बहुत ही तमाम चीज़ें हैं जो आप इत्मीनान से देखिएगा इसको। ये देखिए यहाँ पर इनका इन्होंने three lakh plus credit card issue किए हैं जून तीस दो हज़ार इक्कीस में, यानी कि इस क्वार्टर में इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है। तो ये भी एक बिग पॉजिटिव न्यूज़ है, इसका भी आप डिटेल से देख लीजिएगा पूरा। थोड़ा जूम कर दे रहा हूँ, नहीं तो आप इसकी annual report डाउनलोड करके आप भी देख सकते हैं। तो ये भी एक बिग पॉजिटिव न्यूज़ है किसी भी बैंक के लिए, अगर वो क्रेडिट कार्ड इशू कर रहा है तो एक बहुत ही बिग न्यूज़ है इनके बैंक। ये देखिए डेटा आ चुका है इनका, built a strong retail deposit base from millions of customer. जो इनका मेन था मोटिव क्या था यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ, customer from million of customer because of our relentless focus on excellent service to our customers, our customer first approach, over superior product propose, uh, propositions. थोड़ा सा कम रहा है मुझे, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, एक मिनट रुकिएगा। ये देखिए propositions and capability for contactless and video K Y C, we are a trusted brand for million of our customer. तो इनका जो डिपॉजिट देखिए, कोल्ड डिपॉजिट था जो अट्ठारह में मात्र बीस परसेंट था, फिर दिसंबर अट्ठारह में बढ़ के सत्ताईस परसेंट हुआ, फिर थर्टी थ्री परसेंट हुआ, फिर फिफ्टी नाइन मार्च में, फिर सेवेंटी सेवन परसेंट का भी करंटली क्या चल रहा है, सेवेंटी एट परसेंट चल रहा है। यानी कि टोटल कस्टमर डिपॉजिट जो है इनका लगातार बढ़ रहा है, जो किसी भी बैंक के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ होती है। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की तरफ। यहाँ देखिए बैंक डेटा शो कर रहा था, bank now has a strong and well diversified liability franchise franchise. तो कासा डिपॉजिट इनका जो है देखिए ग्रोथ हो रहा है। कैसे ग्रोथ हुआ है, जिसमें इनका 98% से ग्रोथ कर रहा है year on year on year. जहाँ पर देखिए पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस करोड़ का था, जो अभी कर क्या आ गया है छियालीस हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ का। अगर रेशियो की बात करें आप परसेंटेज में, तो जो जो दो अठारह में साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास का था, अभी क्या आ रहा है fifty point eight six percent. Average CASA ratio अगर आप देखेंगे इनका जो क्वार्टरली दिखाया गया है, इसको भी आप नोट करिएगा, आराम से देखिएगा। देखिए वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। अब यहाँ देखिए पॉइंट जो इनका पाँच करोड़ तक का जो डिपॉजिट था इनका, यहाँ पर देखिएगा उसमें भी लगातार देखिए ग्रोथ देखने को मिल रही है। दूसरे पॉइंट में क्या है, इनका जो एक करोड़ से ऊपर का डिपॉजिट था रिटेल इन्वेस्टर रिटेल कस्टमर्स का, उनका देखिए लगातार बढ़ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने क्या दिखाया है, जो इनकी एक the bank reduce the top twenty depositor कंसंट्रेशन जो इनका था, जो इनके टॉप ट्वेंटी डिपॉजिटर थे, पहले फोर्टी टू परसेंट पे डिपेंड थे, अभी घट करके नाइन पॉइंट फोर परसेंट आ गए, यानी कि बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है इनके लिए। और एक करोड़ तक का जो डेटा यहाँ पर देखिए शो कर रहा है यहाँ पर, वो पहले क्या था, जो टेन डिपॉजिटर पर इनके जो डिपेंडेंसी थी वो पहले ट्वेंटी एट परसेंट थी, जो घट करके सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट आ गई, जो किसी बैंक के लिए बिग पॉजिटिव न्यूज़ है। और इनका जो डिपॉजिट इंक्रीज़ हुआ है जो पाँच करोड़ का है, वो अट्ठाईस परसेंट से इंक्रीज ग्रोथ कर रहा है, अट्ठाईस परसेंट से अभी करेंटली चल रहा है एट्टी टू परसेंट का। और वही एक करोड़ का जो डिपॉजिट की बात करें तो ये बढ़ करके सिक्सटी वन परसेंट का हो चुका है, जो पहले मात्र एटीन परसेंट का था। यहाँ पे आप देख सकते हैं एटीन परसेंट का था। तीसरा जो पॉइंट यहाँ वही उन्होंने कासा दिखाया अपना, कासा डिपॉजिट जो है कि तेईस हज़ार चार सौ इक्यानवे, पैंतालीस हज़ार आठ सौ छियानवे, छियालीस हज़ार आठ सौ छियानवे, छियालीस हज़ार चार सौ उनतालीस, नाइन्टी एट परसेंट से ग्रोथ कर रहा है। वेरी बिग पॉजिटिव। अभी यहाँ पर आप देखिए तो रिटेल फंड एसेट्स है ये लगातार इंक्रीज़ कर रहे हैं, जो तिहत्तर हज़ार इक्यावन करोड़ का था वो अभी बढ़ करके एक लाख तेरह हज़ार सात सौ चौरानवे करोड़ का हो चुका है। वही जो इनका एक होलसेल कॉर्पोरेट लोन है उनको इन्होंने घटाया है, जो पहले देखिए नब्बे परसेंट का था, अभी घट करके कितना हो गया है यहाँ पर मात्र थर्टी सिक्स परसेंट का हो गया है। यानी कि इनको पता है कि देखिए कॉर्पोरेट लोन अगर ये देते हैं, अगर आप भी किसी को लोन मान लीजिए सौ रुपये दिया आपने किसी को, सौ रुपये आपने सिर्फ दो लोग को दिए, पचास पचास रुपये, उनमें से एक नहीं मार दिया, पैसा नहीं दिया ना आपका, तो आपका एन पी ए बढ़ जाता है। वही अगर आपने सौ रुपये को दस लोगों में दिया, दस दस रुपये करके, एक ने नहीं दिया तो मात्र दस रुपये का ही लॉस होता है आपका। तो वहाँ पर नेट एन पी ए काफ़ी कम देखने को मिलता है अगर आप रिटेल लोन किसी को देते हैं तो। ये दिखा रहे हैं strong and consistent growth in consumer financing over the last decade. ये दस सालों का डेटा पूरा दिया हुआ है यहाँ पर। लगातार देखिए चार्ट ऊपर की ओर जो बार जा रहा है ऊपर की ओर ही जा रहा है। हम आते हैं अगले पॉइंट पर, जिसे रिटेल फंड एसेट्स, तो इन्होंने पूरा दिखाया गया है, रिटेल लोन को सेगमेंट वाइज दिखाया है कि किस सेगमेंट में क्या लोन देते हैं, पूरा डेटा है। आराम से देखिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आराम से देखिएगा। बात करते हैं अगले पॉइंट्स की, तो यहाँ पर दिखाया गया है होलसेल लोन कैसे घटा है, कॉर्पोरेट लोन कैसे घटा है, होलसेल लोन कैसे बढ़ाया गया है, पूरा डेटा है, आराम से देखिए, देखिएगा वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। फोर्टी सेवन में आता हूँ मैं, डाइवर्सिफाइड लोन बुक है इनकी पूरी ये, इसमें भी देखिए आप जो इनका क्रेडिट कार्ड का है पूरा डेटा देखिए आ रहा है, क्वार्टर क्वार्टर में ग्रोथ देखने को मिल रही है, देख लीजिए आराम से देखिएगा। अभी हम आ चुके हैं मेन पॉइंट पर, detail of the identified stressed pool where the bank has protectively Identified the account which are stand on the book as of now but are stressed of potential NPA। देखिए जो इनका मेन एनपीए बढ़ा है, यहाँ पे देखिए दिखाया गया है कि उन्होंने उड़ीसा में एक थर्मिनल पावर प्रोजेक्ट था जिसमें उन्होंने 523 करोड़ का लोन दिया था, जिसमें से इनका पूरा पूरा पैसा फंसा हुआ, एक रुपये का लोन वापस नहीं आया है। पूरा डेटा देखिए, टोल रोड है जिसमें से इनका 5% पैसा फंसा हुआ है। डाइवर्सिफाइड फाइनेंशियल है, उसमें 100% पैसा फंसा हुआ है। विंड पावर प्रोजेक्ट है, इनका 25% पैसा फंसा हुआ है। देखिए बहुत लंबा लंबी लिस्ट है, आप देख लीजिएगा। तो ये देखिए मेन पॉइंट है, तो उनके कॉर्पोरेट लोन जो बड़े लोन उन्होंने दिए हैं वो अभी तक पैसे आए नहीं हैं, जिससे इनका एनपीए देखने को बढ़ा है। और एक मेजर जो फैक्ट आपको देखने को मिला होगा, आइडिया वोडाफोन, इसमें भी इनका काफ़ी पैसा, काफ़ी बड़ा अमाउंट इनका फंसा हुआ है इसके अंदर भी। इसमें आप देख सकते हैं एक्सपोजर है, प्रोविजंस हैं और प्रोविजंस कवरेज रेशियो दिखाया गया है कि लगातार देखिए यहाँ पर इनका बढ़ रहा है। और यहाँ पे जो प्रोविजनिंग करी है, ये जो लाइट कलर का बार है, इसमें देखिए आपको इनको प्रोविजनिंग काफ़ी बढ़ानी पड़ी थी, जिसके कारण इनका जो पिछला जो जून 2021 का क्वार्टर गया उसमें आपको लॉस देखने को मिला था। लेकिन घबराने की बात नहीं है, इस क्वार्टर में आई होप कि प्रोविजनिंग इन्हें कम पर कम कम करनी पड़े। तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। देखिए इनका जो ये आता है, इसमें क्वार्टरली इनकम स्टेटमेंट दिखाई गई है, जहाँ पे देखिए इंटरेस्ट इनकम जो इनकी आई है Q Q one F Y twenty one में thirty nine forty nine, F Q four में थर्टी नाइन नाइन्टी थ्री, अभी जो quarter financial but F Y twenty two का जो आया है क्वार्टर टू, उस क्वार्टर वन चार हज़ार नवासी करोड़ का है और ग्रोथ जो देखने को मिली है दो परसेंट से। ईयर ऑन ईयर देखेंगे चार परसेंट से ग्रोथ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर दो परसेंट की ग्रोथ दिखाई जा रही है। नेट इंटरेस्ट इनकम में इनके क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्यारह परसेंट की ग्रोथ है और जो ईयर ऑन ईयर है ट्वेंटी फाइव परसेंट की ग्रोथ है, जो बहुत बहुत एक बिग साइन है। ऑपरेटिंग एक्सपेंस देख सकते हैं, पूरा डेटा यहाँ पर है, दो सौ तीन परसेंट थर्टी नाइन ये सारा है, डिटेल्स देख लीजिएगा। जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया था इनका 2021 में क्यू वन में वो वन ट्वेंटी एट का था, यहाँ फोर्टी थ्री, और यहाँ जो quarter one F Y twenty two में एट सेवेंटी सेवन करोड़ का लॉस दिखाया था। रीज़न मैंने बता दिया आपको, प्रोविजनिंग इन्हें करनी पड़ी थी। देख सकते हैं ऊपर आप 1879 करोड़ की प्रोविजनिंग करी गई करी गई थी, एक हज़ार आठ सौ उन्यासी करोड़ की प्रोविजनिंग इन्होंने करी थी, जिसके कारण यहाँ पे आपको लॉस देखने को मिल रहा है। अब ये बैलेंस शीट दिखाई गई है, शेयर होल्डर फंड्स हैं जो दो जून 2020 में सत्रह हज़ार चार सौ छत्तीस के थे, मार्च 21 में सत्रह हज़ार आठ सौ आठ के थे, जून 21 में बीस हज़ार एक सौ सत्तर करोड़ के हैं। Quarter on quarter thirteen percent growth देखने को मिली है और Y O Y sixteen percent growth देखने को मिल रही है। देखिए डिपॉजिट्स में भी जिनका जो इंक्रीमेंट देखने को मिला है हमको, वो जून 2020 में sixty nine thousand eight hundred thirty two crore का था, जो बढ़ करके अभी हो गया है ninety one thousand three hundred twelve. Quarter on quarter three percent और ईयर ऑन ईयर एक मैसिव जंप देखने को हमें मिली है थर्टी वन परसेंट से। तो ये होलसेल डिपॉजिट जो है इन्हें भी बढ़ा है, काफ़ी शानदार रहा है, जिसमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तीन परसेंट ग्रोथ है, लेकिन हाँ ये घटा है क्योंकि मैंने बताया था कि ये होलसेल की जो डिपेंडेंसी इनकी थी वो कम हो रही है फिफ्टीन परसेंट, जो एक गुड साइन है किसी भी बैंक के लिए। ये इनका total C R A R percentage दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है capital to risk weighted asset ratio 15.03, 13.77, 15.56, थोड़ा बढ़ा हुआ है, लेकिन इस क्वार्टर में आपको कम देखने को मिल सकता है, बिल्कुल मिलेगा। और ये हैं इनके M D and C E O V Vaidyanathan ji, जिनके कारण ही इस बैंक में इतनी ग्रोथ देखने को मिल रही है। यह एक बहुत ही ब्रॉड माइंडेड पर्सन है, ये फ्यूचरिस्टिक है, फ्यूचर का विजन इनका बहुत लंबा है, ये बहुत मेहनत कर रहे हैं इस बैंक को लेकर के, जिनकी वजह से कई डिपॉजिटर्स का भरोसा इसके इस बैंक के ऊपर बढ़ा है। और शेयर होल्डर्स बेस से भी इन्होंने अपना बोल रखा है कि अगर हमारे पे आपको भरोसा है तो कम से कम हमें आपको, आपको हमें फाइव इयर्स का समय देना पड़ेगा, ऐसा इनका कहना खुद का है। अगर आप इनके शेयर में इनके शेयर बाय करना चाहते हैं, इनके बैंक के शेयर, तो आपको पाँच साल वेट करना पड़ेगा। अभी अगर इसका करंट प्राइस हम देखें तो फिफ्टी थ्री रुपीज़ के आसपास का चल रहा है। इन्होंने बोला है कि आपको पाँच साल में मैं दिखा दूंगा ग्रोथ कैसी करी जाती है, और इन्होंने अपने कस्टमर से पाँच साल का समय मांगा है, अपने शेयर होल्डर से पाँच साल का समय मांगा है ग्रोथ दिखाने के लिए, जो कि मेरे हिसाब से एक मैनेजेबल टाइम है। इतना टाइम तो आपको किसी भी बिजनेस को बढ़ाने के लिए देना ही पड़ेगा। अभी यहाँ पर देखिए इनका ये सारे जो बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर हैं उनकी लिस्ट दी गई है, और यहाँ पर इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखाया गया है, जिसमें पूरा देखिए दिखाया गया है कि IDFC financial holding company limited के पास thirty six point five six है। पूरा डिटेल देखिए यहाँ पर है, कई म्यूचुअल फंड्स भी हैं और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार के पास भी है, और ये सारी डिटेल दी गई है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो अभी का जो प्राइस देखिए चल रहा है इसका, तो फिफ्टी थ्री से फिफ्टी वन के आसपास का है। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो जितनी जिस हिसाब से ग्रोथ दिखा रहे हैं और जिस तरह से ये बैंक रिटेल लोन की ओर बढ़ रहा है, तो आप इसमें बाय कर कर चल सकते हैं। एवरी डिप पर आपको बाय करना है और आपका जो विज़न है वो होना चाहिए क्लियरली होना चाहिए, विज़न आपका होना चाहिए इसके अंदर कम से कम फाइव इयर्स का। अगर आप मल्टी फोल्ड रिटर्न्स देखना चाहते हैं इस बैंक के अंदर तो आप करंट प्राइस पर बाय करिए। आने वाले पाँच सालों में जो टारगेट मुझे यहाँ से देखने को मिल रहा है वो नोट कर लीजिएगा, मैं टारगेट यहाँ पर आपको मेंशन भी कर दे रहा हूँ। तो जो टारगेट यहाँ देखने को हमें मिल रहे हैं, जो मैं देख पा रहा हूँ, दो सौ रुपये का टारगेट आपको दो हज़ार पच्चीस तक डेफिनेटली देखने को मिल जाएंगे। ये लेवल मैंने लिख दिया है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ऐसा नहीं हुआ है ना तो मैं गारंटी देता हूँ ऐसा होगा। अगर नहीं हुआ तो मैं हो सकता है मैं वीडियो बनाना छोड़ दूँ, लेकिन दो हज़ार पच्चीस तक आपको देखना पड़ेगा मुझे। उसके पहले अगर छोड़ूंगा तो आप कैसे जान पाओगे कि मैंने क्या कहा था। तो मेरी तरफ से बाइंग कॉल है इसके ऊपर बिल्कुल। और देखिए एक Disclaimer देना चाहूँगा, मैं कोई sebi advisor नहीं हूँ, तो sebi registered नहीं हूँ, तो प्लीज़ मेरी किसी भी सलाह को बाय करने की सलाह मत मानिएगा। मैं कोई भी रिकमेंडेशन बाय और सेल की नहीं दे रहा हूँ। कोई भी फाइनेंशियल, कोई भी पोजीशन लेने से पहले आप खुद की research और अपने financial advisor की सलाह मशवरा ज़रूर ले लें। मैं किसी प्रकार की कोई गारंटी नहीं लेता हूँ। देखिए मेरा काम है सिर्फ शिक्षा देना, सिर्फ एजुकेट करना है आप लोगों को। उस पर किसी भी तरह की कॉल या बाय आप पर डिपेंड करती है, आप बाय करते हैं सेल करते हैं। मेरा काम है आपको इन्फॉर्मेशन देना। लेकिन अगर आप मुझ पर ट्रस्ट करते हैं तो आप इसको बाय कर कर चल सकते हैं। जो मेरी, मेरा एक्सपीरियंस कह रहा है कि डेफिनेटली यह एक बिग बेनिफिशरी, एक मल्टी फोल्ड रिटर्न देगा, तो IDFC first bank पर आप भरोसा कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, गुड नाइट।